Hello students, welcome to our channel ASP classes again. हमने स्टार्ट कर रखा था class 12th का चैप्टर फर्स्ट, उस चैप्टर को आगे कंटिन्यू करते हैं। हमने उस चैप्टर के बारे में जो पिछली वीडियो थी उसमें हमने विद्युत फ्लक्स के बारे में पढ़ा था, तो हमारा जो विद्युत फ्लक्स है वो कंप्लीट हो गया था। अभी हमें जो चैप्टर है वो उसके आगे देखना है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको विद्युत फ्लक्स की जो पिछली वीडियो थी उसका लिंक मिल जाएगा, तो पहले आप वो वीडियो देखना, उसके बाद में ये वीडियो देखना। तो देखो, हम पढ़ रहे हैं गाउस का नियम, क्योंकि जो विद्युत फ्लक्स था वो क्या होगा, इसमें थोड़ा सा क्या होगा, काम आएगा। देखो, हम पढ़ रहे हैं गाउस का नियम। गाउस का नियम क्या होता है, देखो सबसे पहले तो जो गाउस का नियम है वो बंद पृष्ठ पर लागू होता है। किस पर लागू होता है? बंद पृष्ठ पर, क्लोज लूप में लागू होता है। देखो गाउस का नियम, इस नियम के अनुसार किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला कुल विद्युत फ्लक्स उसके अंदर उपस्थित कुल आवेश वन अपॉन अपसाइलन का क्या होता है, वन अपॉन अपसाइलन गुणा होता है। वन अपॉन क्या होता है, अपसाइलन गुणा होता है। क्या बोला इसने कि गाउस का जो नियम है वो इस नियम के अनुसार किसी बंद पृष्ठ, बंद पृष्ठ का मतलब कोई बंद पृष्ठ, ठीक है, पूरी क्या होगी, बंद पृष्ठ होगी, से गुजरने वाला, गुजरने वाली कुल विद्युत फ्लक्स, जितनी भी क्या होगी विद्युत फ्लक्स गुजरेंगी, क्या होगी, विद्युत फ्लक्स गुजरेंगी, उसके अंदर उपस्थित कुल आवेश। अब इसके जो अंदर उपस्थित कुल आवेश है वो आवेश कितना भी हो, उस कुल आवेश का कितना होगा, कुल आवेश वन अपॉन अपसाइलन गुणा होता है। अब आवेश यहाँ पे कितना भी हो सकता है, यहाँ आवेश है, यहाँ भी मान लो यहाँ भी कुछ है, यहाँ भी आवेश है, यहाँ भी प्लस क्यू आवेश है, यहाँ भी प्लस क्यू आवेश है, तो इन सब का टोटल कितना होता है, आ, कुल आवेश का वन अपॉन अपसाइलन गुणा होता है। देखो अगर हम इसको लिखना चाहें तो हम क्या लिखेंगे, phi is equal to E dot D S. E क्या है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, डी एस क्या है, क्षेत्रफल, ये क्या है हमारा इसका सरफेस का क्या है, क्षेत्रफल। एस अगर हम इस किसी का इसका छोटा सा अगर हम एरिया लेते हैं, अगर हम क्या ले इसका एक छोटा सा सरफेस ले, तो इसको बोलते हैं डी एस। इसको क्या बोलते हैं, डी एस बोलते हैं। देखो तो इसने क्या बोला कि ये जो समेशन लगाया है, ये जो सिग्मा लगाया है, सिग्मा का मतलब होता है कि जितने भी आवेश है उन सबका टोटल कुल आवेश का क्या होता है, वन अपॉन अपसाइलन गुणा। ये तो हमने किससे देख लिया, ये तो हमने देख लिया परिभाषा से। किससे निकाल लिया, परिभाषा से। अब देखो जहां अपसाइलन क्यू, अपसाइलन क्यू बंद पृष्ठ के अंदर उपस्थित कुल आवेश है, ये क्या है, बंद पृष्ठ के अंदर उपस्थित कुल आवेश, टोटल आवेश है। तो देखो इसको हम क्या लिख सकते हैं, phi is equal to Q upon epsilon naught. Phi क्या है, विद्युत फ्लक्स। अब देखो अपसाइलन नोट, अगर हम इसको क्या लिखेंगे, फाई इज इक्वल टू बंद पृष्ठ, ये जो निशान होता है समाकलन का, इसका मतलब होता है close loop. E dot D S, E dot D S, तो ई की वैल्यू क्या है, ई की वैल्यू क्या होती है, ये जो हमारे फाई की वैल्यू रखी है हमने, तो फाई की वैल्यू क्या रखी है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नोट। तो ये हमारा गाउस के नियम का समाकलन रूप निकलता है, इसको बाद में देखेंगे। अभी देखो एप्सिलॉन नोट क्या होती है, निर्वात या वायु की विद्युतशीलता। क्या होती है, निर्वात या वायु की विद्युतशीलता। एप्सिलॉन का मतलब होता है कि यहाँ पर एप्सिलॉन नोट का फर्क पड़ता है, जो विद्युत या तो या माध्यम में हो, माध्यम में हो सकता है, या यहाँ पे क्या दे रखा है, निर्वात में दे रखी है। अगर माध्यम में होगा तो एप्सिलॉन क्या होगा उसके लिए, एप्सिलॉन एम मीडियम में। अब देखो क्यू क्या है, पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश, पृष्ठ द्वारा जो परिबद्ध क्या है, कुल आवेश। और के क्या, के है वो क्या है, माध्यम का पैरावैद्युतांक। और फाई क्या दे रखा है, कुल फ्लक्स। हमारा जो फाई है वो क्या है, कुल फ्लक्स। अब हमें निकालना है जो गाउस का जो पृष्ठ है उसके लिए हमें क्या निकालना है, इसका सॉल्यूशन निकालना है। देखो ये जो है ना phi is equal to Q upon Q upon epsilon naught, इसका क्या निकालते हैं, सॉल्यूशन निकालते हैं। देखो उससे पहले हम पढ़ते हैं घन कोण के बारे में। किसके बारे में, घन कोण के बारे में। जो सभी पढ़ाना, जब अगर घन कोण क्या हो जाएगा, अगर आपके क्लियर हो जाएगा तो आगे के जो डेरिवेशन है वो क्या हो गया आपके लिए इजी हो जाएगी। इसको क्या बोलते हैं, घन कोण बोलते हैं। अब देखो घन कोण क्या होता है, कौन से एंगल को घन कोण बोलते हैं। हमने एक तो सिंपल एंगल देखा है, जो साधारण सा हमारा जो दो रेखाओं के बीच का जो कोण होता है, ये क्या होता है, कोण थीटा जिसको हम बोलते हैं। एक तो ये होता है, एक होता है घन कोण। अब घन कोण क्या होता है, देखो हमने तरबूज देखा है, ठीक है। जब तरबूज लेने के लिए जाते हैं तो हम क्या करते हैं, उसको टेस्ट देखने के लिए कि वो लाल है या नहीं है, पका हुआ है या नहीं है, दुकानदार हमें क्या करता है, उसमें एक त्रिकोण सा कट लगा के देता है, देता है ना ऐसे त्रिकोण सा कट लगा के उसको निकाल के देता है। निकालने के बाद उसकी जो शेप है वो कैसी हो जाती है, कुछ ऐसी हो जाती है। तो उसका ये वाला जो एंगल होता है, ये वाला जो एंगल होता है वो क्या होता है, घन कोण होता है। देखो इसको अगर मैं आपको दिखाऊं तो वो कैसे दिखेगा, मान लो ये हमारा क्या है, कोई तरबूज है, मानना है बस, ठीक है। अब देखो ये हमने क्या कर दिया, उसका कोई पार्ट काटा, तो वो पार्ट कैसे कटेगा, कुछ इस टाइप से कटेगा, कटेगा ना, हमें ऐसे ही तो तरबूज काट के दिया जाता है। तो ये उसमें ये जो एंगल होता है, ये वाला जो एंगल होता है, ये क्या होता है, हमारा घन कोण होता है। क्या होता है, घन कोण, जिसको किससे लिखते हैं, ओमेगा से लिखते हैं। किससे डिनोट करते हैं, ओमेगा से डिनोट करते हैं। और ये वाला जो एंगल होता है ये कौन सा होता है, ओमेगा होता है। ये जो हमारा पृष्ठ है इसको लिखते हैं एस से, इसका जो सरफेस का जो एरिया है उसको किससे लिखते हैं, एस से। ये जो हमारा हमने जो सरफेस ली है, जो एक छोटा सा भाग लिया है, इसको किससे लिखेंगे, डी एस से। डी एस क्या है, अगर इसका क्या है, एक छोटा सा भाग है, पूरे तरबूज का हमने क्या काटा, एक छोटा सा भाग काटा है, उसको क्या बोल दिया, डी एस बोल दिया। ये हमारा क्या है, ओमेगा है। देखो इसके समांतर ये हमारा क्या होगा, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। क्या होती है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब देखो अगर मैं यहाँ एक लाइन ड्रॉ करूं ऐसे, तो ये हमारा एंगल है वो क्या है, थीटा। अब ये जो ये जो लाइन ड्रॉ की है ना, ये जो उंगली थी ना, ये ये क्या है, ये वाली लाइन है। तो अब ये जो एंगल होता है बीच का, ये होता है हमारा घन कोण। गाउस के नियम में सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज समझने लायक होती है वो क्या होती है, ये घन कोण होता है। अगर ये समझ में आ गया तो उसके बाद में आगे डेरिवेशन में कुछ भी नहीं है। अब देखो ये क्या हो गया, घन कोण हो गया। अगर हम इसके बारे में पढ़े तो हम क्या निकाले, अगर हम निकाले, देखो अगर हम सिर्फ इस ये एंगल निकाले, इस पृष्ठ के लिए निकाले, सिर्फ इस एरिया के लिए निकाले, तो क्या निकालेंगे, इसका फॉर्मूला निकलेगा D S is equal to D S cos theta upon R square. किसके लिए निकाला, ओमेगा कि घन कोण निकाला है, सिर्फ किसके लिए, इस सिंगल के लिए, इस प्लेन के लिए। अगर हम इसके लिए ये संपूर्ण एंगल के लिए निकाले, मतलब अगर हम इस घन कोण को इस पूरा बना दें तो ये घन कोण क्या बन गया, एक छोटा गोला बन गया। तो अगर उसके लिए निकाले तो क्या निकलेगा, D omega is equal to क्या आ जाएगा, किसी अगर बिंदु पे निकालते हैं तो क्या निकालते हैं, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता K Q upon R square, ये निकलेगा। अब देखो अगर हम यहाँ डी एस की वैल्यू रखते हैं, एक मिनट रुको भैया, अगर हम क्या निकलते हैं, अगर यहाँ देखो वैल्यू रखते हैं हम किसकी, हमें वैल्यू रखनी है डी एस की वैल्यू निकालनी है हमें, किसकी वैल्यू निकालनी है, डी एस की वैल्यू निकालनी है। संपूर्ण पृष्ठ के लिए अगर हम निकालें तो क्या निकालेंगे, देखो संपूर्ण पृष्ठ के लिए अगर हमें निकालना पड़े तो ये अगर हम इस पूरे पृष्ठ के लिए निकालें तो क्या निकालेंगे, ओमेगा इज इक्वल टू समाकलन करेंगे किसका, डी ओमेगा का। अब डी ओमेगा क्या चीज थी, डी ओमेगा था ये जो एक जो छोटा जो एंगल लिया हमने वो क्या था, डी ओमेगा। लेकिन अगर हमने क्या कर दिया, इस गोले को पूरा गोला बना दिया, तो अब ये क्या हो गया, संपूर्ण गोला हो गया। तो समाकलन समाकलन किस लिए करते हैं हम, छोटे छोटे टुकड़े को पूरा दिखाने के लिए क्या करते हैं, समाकलन करते हैं। तो डी ओमेगा निकल गया। अब देखो इलेवेंथ क्लास की जो मैथ है उसमें इसका पूरा क्या दे रखा है, घन कोण का डेरिवेशन दे रखा है, ठीक है। अगर हम यहाँ इसकी वैल्यू निकालें तो यहाँ हमारी जो वैल्यू आएगी वो आएगी फोर पाई। इसका क्या है, बहुत बड़ा सॉल्यूशन है जो हम यहाँ नहीं करेंगे, हमारे सिर्फ काम आने वाली चीज़ है कि यहाँ जो ओमेगा की वैल्यू निकलेगी वो क्या निकलेगी, फोर पाई निकलेगी। अगर हम फिर भी हम इसको समझना चाहें तो देखो ये क्या है, हमारा एक गोला है, तो गोले का जो एरिया होता है वो क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. तो हमने इसका फॉर्मूला निकाला, आप कोस थीटा को छोड़ दो तो हम क्या लिखेंगे, ओमेगा को, हम यहाँ ओमेगा को लिखेंगे omega is equal to S upon R की स्क्वायर। एस क्या है हमारा, ये संपूर्ण गोला, इसका एरिया कितना होता है गोले का, फोर पाई R square upon R square. तो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट गया, ये जो ओमेगा की वैल्यू है वो कितनी आ गई, फोर पाई आ गई। और पूरा डेरिवेशन इसका आपको मैथ में मिलेगा। देखो तो यहाँ तक हमने पढ़ लिया कि ओमेगा की वैल्यू क्या आई, फोर पाई आई। जो घन कोण कौन सा होता है, ये वाला जो हमारा एंगल होता है, ये जो हमारा एंगल होता है ये क्या होता है, घन कोण होता है। अब देखो, अब देखो हमें निकालना क्या है, मैं इसका डायग्राम फिर से बनाती हूँ। हमें जो निकालना है वो देखते हैं। ये हमने क्या लिया, एक छोटा सा सरफेस लिया है, ये क्या है हमारा एंगल ओमेगा, घन कोण है हमारा, ठीक है। यहाँ से अगर हमारी कोई रेखा जाएगी और ये हमारे क्या आ रही है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई, ये जो एंगल बन रहा है वो क्या है, थीटा, और ये हमारा क्या है, संपूर्ण पृष्ठ एस, और इसको क्या बोलेंगे, डी एस, इसको क्या बोलेंगे, डी एस, और ये क्या है हमारा डी ओमेगा। हमें निकालना क्या है, ये हमने कोई बिंदु लिया है पी, हमने क्या लिया, कोई बिंदु लिया है पी यहाँ पे। तो अब देखो अगर हम किसी बिंदु पी पर, किसी बिंदु पी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाले तो क्या आएगी, हमें सबको पता है कि बिंदु पी पर अगर हम क्या निकालें, बिंदु पी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालें तो वो क्या आएगी, E is equal to K Q upon R की स्क्वायर, ये आएगी। और यहाँ के की वैल्यू क्या होती है, one upon four pi epsilon naught. तो इसका दूसरा हम क्या लिख सकते हैं, one upon four pi epsilon naught और क्यू अपॉन आर की स्क्वायर लिख सकते हैं ना ऐसे। तो देखो क्या है ये, एप्सिलॉन नोट। अब देखो हमें निकालने के है, बिंदु पी पर निकालनी है, तो घन कोण क्या था हमारा, डी ओमेगा। तो अगर देखो इसके बाद में अगर हम आगे देखें तो हम इसमें आगे क्या देखेंगे, देखो अगर हम इसमें क्या करें, आगे देखें तो एक मिनट रुको आप, देखो यहाँ जो हमारा आवेश था वो कितना था, प्लस क्यू आवेश था। तो हमें क्या निकालनी है, फ्लक्सों की संख्या निकालनी है। तो वो कितनी होगी, फ्लक्सों की संख्या निकालनी है तो कितनी निकलेगी, ई डॉट डी एस और क्या निकल गया, कोस थीटा निकल गया। यहाँ हमें क्या रखनी है, ई की वैल्यू रखनी है। किसकी वैल्यू रखनी है, ई की। तो देखो ई की वैल्यू क्या निकलेगी, phi E is equal to one upon four pi epsilon naught निकल गया। आगे क्या था, क्यू अपॉन आर की स्क्वायर, और यहाँ क्या दे रखा है, डी एस कोस थीटा, ठीक है। अब इसे देखो D S R cos square theta, ये हमने क्या निकाला था, अभी हमने पीछे घन कोण निकाला है जिसका फॉर्मूला क्या निकला था, omega is equal to D S cos theta upon R की स्क्वायर, यही था। और ओमेगा की वैल्यू क्या निकाली थी, फोर पाई। तो यहाँ देखो हमारा जो फाई ई निकाला वो क्या निकाला, four pi upon four pi epsilon naught, और क्या आ गया क्यू। तो ये फोर पाई से फोर पाई क्या हो गया, कट गया। तो यहाँ क्या बचेगा हमारा, यहाँ हमारा क्या बचा, देखो इधर लिख रही हूँ मैं, phi E is equal to Q upon epsilon naught, क्या निकल गया, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। और यही हमारे क्या थी पीछे देखो, यही हमने क्या देखा था, गाउस की परिमेय से देखा था कि इस नियम के अनुसार किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला कुल विद्युत फ्लक्स उसके अंदर उपस्थित कुल आवेश का क्या होता है, वन अपॉन एप्सिलॉन गुणा होता है। तो ये हमारी क्या निकली है, गाउस की परिमेय निकलती है। इसके थोड़े से हम क्या पढ़ते हैं, रूल पढ़ते हैं। देखो थोड़े से इसके बारे में क्या पढ़ते हैं, एक दो बातें पढ़ते हैं गाउस के नियम से संबंधित। देखो गाउस के नियम से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु, गाउसीय सतह से गुजरने वाला फ्लक्स उसके आकार पर निर्भर नहीं करता है, उसके आकार पर निर्भर नहीं करता है। आकार हम क्या कर सकते हैं, आकार आप कैसे ले सकते हो, कोई त्रिभुज ले लो या फिर कोई सिलेंडर ले लो या आप क्या ले लो, कोई आयत ले लो। इन पे क्या होता है, इनके आ, आकार पे क्या नहीं पड़ता, कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। आवेश यहाँ भी क्या होता है, क्यू यहाँ भी क्यू और यहाँ भी क्यू है, इनके लिए सेम चीज निकलेगी क्या, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट तीनों के लिए अगर हम आवेश निकाले तो। अब देखो गाउसीय सतह से गुजरने वाला फ्लक्स गाउसीय सतह के अंदर आवेश की स्थिति पर निर्भर नहीं करता, अंदर आवेश की स्थिति पर भी क्या नहीं करता, निर्भर नहीं करता। दूसरा देखो गाउस सतह से गुजरने वाला फ्लक्स केवल सतह के अंदर कुल फ्लक्स पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है, इसके अंदर जो जो, जो फ्लक्स है उस पर निर्भर करता है। किसी बंद सतह में आने वाला फ्लक्स को ऋणात्मक और बाहर जाने वाले फ्लक्स को क्या कहते हैं, धनात्मक कहते हैं। इसका मतलब समझिए कि अंदर आने वाले और जाने वाले का मतलब क्या है, देखो कि ये कोई क्या है हमारा पृष्ठ, बंद पृष्ठ लिया हमने, प्लस क्यू आवेश मैंने यहाँ रख दिया, तो यहाँ से अगर विद्युत फ्लक्स जाएगा तो अगर हम यहाँ से अगर अंदर जा रहा है तो ये तो क्या होगा, बंद सतह से आने वाला तो क्या होता है ऋणात्मक, और अगर यहाँ से अगर अंदर भेजेंगे तो ये तो क्या होगा पॉजिटिव, और यहाँ से जाएगा तो क्या होगा नेगेटिव होगा। किसी बंद सतह से आने वाले फ्लक्स को अगर आता है तो क्या कहते हैं ऋणात्मक, और बाहर जाने वाले फ्लक्स को क्या कहते हैं धनात्मक कहते हैं। किसी गाउसीय सतह में phi is equal to zero, अगर किसी गाउसीय सतह में phi is equal to zero है तो इसका अर्थ क्या है, इस अर्थ यह नहीं है कि प्रत्येक बिंदु पर ही क्या होगी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जीरो होगी, लेकिन प्रत्येक बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अर्थात फाई जीरो होगा। ये जरूरी नहीं है कि तीव्रता ही जीरो हो, उस पर क्या होगा फाई भी जीरो होगा। गाउसीय सतह पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता गाउसीय पृष्ठ के अंदर और बाहर उपस्थित सभी आवेशों के कारण होती है। क्या बोला इसने कि गाउसीय सतह पर विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता है वो गाउसीय पृष्ठ के अंदर और बाहर दोनों तरफ उपस्थित सभी आवेशों के कारण होती है, मतलब कि अंदर वाले आवेश और बाहर वाले आवेश दोनों से क्या पड़ता है, इफेक्ट पड़ता है। आगे देखिए, गाउस का नियम केवल उन्हीं क्षेत्रों के लिए लागू होता है जो कूलाम के व्युत्क्रम वर्ग के नियम का पालन करते हैं। ये लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो गाउस का नियम है वो केवल उन्हीं क्षेत्रों के लिए क्या होगा, लागू होगा जो कूलाम के व्युत्क्रम वर्ग के नियम का क्या करते हैं, पालन करते हैं। गाउस का नियम निर्वात और माध्यम दोनों के लिए क्या होता है, लागू किया जाता है। निर्वात मतलब निर्वात की वैल्यू जो हमने अभी निकाली अपसाइलन नोट, और माध्यम मीडियम जिसका क्या होगा अपसाइलन एम, दोनों पर क्या करता है, दोनों के लिए लागू होता है। आगे देखो, यदि गाउसीय पृष्ठ के अंदर अलग अलग आवेश रखे जाए तो कुल आवेश अलग अलग आवेशों के बीज योग के बराबर होते हैं। अलग अलग आवेश रख सकते हैं। मान लो मैंने यहाँ क्या ले लिया, ये गोला लिया है, इसमें मैंने यहाँ क्या रख दिया, पाँच क्यू आवेश रखा है, यहाँ दस क्यू क्यू आवेश रख दिया, वन क्यू, इधर मैंने रखा है दस क्यू आवेश और इधर मैंने रखा है माइनस पाँच क्यू आवेश रख दिया मान लो। तो इन सब का क्या होगा टोटल बीजगणितीय योग। बीजगणितीय योग जो हम सिंपल गणित में करते हैं, दो गुणा दो प्लस पाँच गुणा चार माइनस, जो सिंपल हम जोड़ भाग करते हैं, वो बीजगणितीय योग यहाँ, यहाँ क्या होते हैं, लागू होते हैं। टोटल चार्ज अगर हम देखें तो Q प्लस टू क्यू, मतलब ये क्या दे रखा है आपको, एग्जाम्पल दे रखा है, तो टोटल क्या हो गए, ग्यारह क्यू हो गए, चार्ज हो गए। बंद पृष्ठ से निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान बंद पृष्ठ के अंदर आवेश के वितरण पर निर्भर नहीं करता है। आवेश के अंदर वितरण पर क्या नहीं करता, निर्भर नहीं करता है। बंद पृष्ठ से निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान बंद पृष्ठ के अंदर आवेशों के वितरण पर निर्भर नहीं करता है। तो हमने क्या देखे, हमने आज पढ़ा है गाउस के नियम के बारे में, उसकी परिमेय के बारे में, और सबसे मेन चीज घन कोण के बारे में। जो घन कोण है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आपको आना चाहिए कि घन कोण होता क्या है वास्तव में, ठीक है। और हमने क्या पढ़े उसके बाद में, गाउस के जो महत्वपूर्ण बिंदु पढ़े हैं। अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आए तो आप क्या कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक है इसका, इसके जो अनुप्रयोग है वो हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.